दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज की इस ऑडियो फ़ाइल में हम मुगल साम्राज्य के दूसरे शासक हुमायूं के बारे में मुख्य पॉइंट जानेंगे। देखिए, बाबर के बाद हुमायूं 1530 ईस्वी में राजगद्दी पर बैठा और पंद्रह ईस्वी तक शासन किया। दोस्तों, हुमायूं का नाम नसीरुद्दीन हुमायूं था, जो 29 दिसंबर 1530 को आगरा में 23 वर्ष की अवस्था में सिंहासन पर बैठा। दिल्ली की गद्दी पर बैठने से पहले हुमायूं बदख्शां का सूबेदार था। हुमायूं ने राज्याभिषेक के बाद अपना राज्य अपने तीन भाइयों, जिनका नाम था कामरान, अस्करी और हिंदाल, इन तीनों में अपना राज्य बांट दिया, जो कि उसकी एक बहुत बड़ी राजनीतिक दृष्टि से बहुत बड़ी गलती थी, बहुत बड़ी भूल थी। हुमायूं ने दिल्ली के निकट दीन पनाह नगर की स्थापना की और उसका जो प्रमुख शत्रु था वो था शेरशाह सूरी। शेरशाह सूरी का नाम सभी ने सुना होगा, जिसने जीटी रोड यानी कि ग्रांड ट्रंक रोड बनवाया था। उसी ने हुमायूं को चौसा के युद्ध में पंद्रह ईस्वी में हराया था और 1540 ईस्वी नेक्स्ट ईयर ही 1540 ईस्वी में कन्नौज, जो कि बिलग्राम में है, के युद्ध में पराजित होने के बाद हुमायूं को भारत से बाहर शरण लेनी पड़ी। यानी कि हुमायूं लगातार दो युद्ध हार गया और उसके बाद उसको भारत छोड़कर बाहर जाना पड़ा। इस आधार पर हुमायूं का शासनकाल दो चरणों में विभक्त किया जाता है, जो कि पहले प्रथम है 1530 से 1540, यानी कि पहले उसने 1530 से 1540 तक शासन किया और उसके बाद वो निर्वासित हो गया, बाहर चला गया भारत से हार कर शेरशाह सूरी से, और फिर वापिस आया पंद्रह साल बाद 1555 ईस्वी में, और फिर उसने सिर्फ़ दो ही साल जीवन के यहाँ पर बिताए और उसके बाद उसकी मृत्यु हो जाती है। आगे जानेंगे हम उसकी मृत्यु कैसे हुई थी। अगला पॉइंट है, अपने निर्वासन काल के दौरान हुमायूं आरंभ में अमरकोट के राणा वीर साल के महल में रहा और बाद में उसने ईरान के शाह के यहाँ शरण ली। यानी कि जब वो हार गया शेरशाह सूरी से 1540 ईस्वी में, तो वह राणा वीर साल के महल में रहा जो कि अमरकोट में था। और इस निर्वासन के दौरान ही राणा वीर साल के महल में ही क्या था, हुमायूं की पत्नी को अकबर ने जन्म दिया था, क्योंकि अकबर जो अगला शासक बनता है वो किसका बेटा था, हुमायूं का बेटा था।
तो 1555 ईस्वी में ईरान के शाह तथा बैरम खां की मदद से उसने पुनः दिल्ली की सत्ता हासिल कर ली। तो दोस्तों, राणा वीरसाल के महल में अकबर का जन्म होने के बाद फिर वह अपने बच्चे को और अपनी बीवी को लेकर क्या है, ईरान के राजा के पास चला जाता है और उससे क्या है, मदद माँगता है। और 1555 में उसने अपने एक सेनापति को भेज दिया जिसका नाम था बैरम खां। बैरम खां की मदद से और ईरान के शाह राजा की मदद से क्या है, वह भारत वापिस आता है और दिल्ली पर कब्जा कर लेता है। कौन कर लेता है? हुमायूं। आगे बढ़ते हैं। पंद्रह ईस्वी में दिल्ली में शेर मंडल नामक पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने के कारण हुमायूं की मृत्यु हो गई। तो ये था हुमायूं की मृत्यु का कारण। क्या था? जब वो वापिस आया, उसने दिल्ली की राजगद्दी पर शासन किया। तो क्या था, एक दिन वह लाइब्रेरी में पढ़ रहा था और पढ़ते पढ़ते क्या है, नीचे उतर रहा था सीढ़ियों से। और जैसे वो सीढ़ियों से नीचे उतर रहा था तो तुरंत उसका जो पैर फिसल गया और क्या था, वो सीढ़ियों से नीचे गिरकर मर गया। हुमायूं द्वारा लड़े गए चार प्रमुख युद्धों में से है दोराहा या फिर दोहरिया का युद्ध, जो 1532 ईस्वी में हुआ। फिर उसने लड़ा चौसा का युद्ध, जो पंद्रह ईस्वी में हुआ, जो वो हार गया था। फिर उसने लड़ा 1540 ईस्वी का युद्ध, ये भी वो हार गया था। और लास्ट में फिर वो जब वो वापिस आया, उसने लड़ा सरहिंद का युद्ध, जिसमें वो जीत गया था और वापिस दिल्ली की गद्दी पर राज किया। हुमायूं ज्योतिष में विश्वास करता था, इसलिए उसने सप्ताह के सातों दिन सात रंग के कपड़े पहनने के नियम बनाए थे। यानी कि हुमायूं क्या था, ज्योतिष विद्या में विश्वास करता था, इसलिए वो सात रंग के कपड़े पहनता था सातों दिन अलग अलग चेंज करके। हाजी बेगम ने दिल्ली में हुमायूं का मकबरा बनवाया, यानी कि हुमायूं का मकबरा कहाँ पर है, वो दिल्ली में है। हुमायूं की सौतेली बहन गुलबदन बेगम ने हुमायूं नामा की रचना की। हुमायूं नामा में हुमायूं के कार्यकाल के बारे में संपूर्ण जानकारी मिलती है और उस हुमायूं नामा किताब की जो रचना है वो किसने की थी? हुमायूं की सौतेली बहन बेगम गुलबदन ने। तो ये थे हुमायूं के बारे में प्रमुख तथ्य जो परीक्षा में आमतौर पर पूछे जाते हैं। दोस्तों, हम इस तरह की ऑडियो फ़ाइल इस चैनल पर लेकर आते रहते हैं। उम्मीद है आपको आज की ऑडियो फ़ाइल पसंद आएगी और पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you very much.